Hello friends, welcome to your channel Gyanforexam. मैं अमरजीत कुमार। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे States of India series का एक और video. States of India series में आज जानेंगे एक नए राज्य के बारे में। इससे पहले जितने भी States of India का वीडियो अपलोड किए गए हैं उसे आप लोग एक बार ज़रूर देखेंगे। आप लोग के लिए PDF वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से आप पा सकते हैं। साथ ही State of India series को एक अलग प्लेलिस्ट कर दिया गया है। जो लोग जिनको ढूंढने में परेशानी हो रही थी उन्हें अब ढूंढने में कोई परेशानी नहीं होगी। आप वहाँ पे प्लेलिस्ट में जा कर के चेक कर सकते हैं States of India series, वहाँ से आपको सारे स्टेट्स के बारे में वीडियो मिल जाएंगे। हमने सेवन सिस्टर कर रखा है, सेवन सिस्टर का ये आज लास्ट वीडियो होगा। वही साथ में साउथ इंडिया का जितने थे राज्य उसे भी किया गया है, वहाँ भी आप जा कर के ज़रूर देखेंगे। जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे जिससे आपको समय समय पे नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट ज़रूर करेंगे। चलिए आज हम बात करेंगे एक ऐसे भारतीय राज्य की जिसकी राजधानी है कोहिमा। आप गेस कर सकते हैं कौन सी राजधानी है, किसकी राजधानी है ये। बात करेंगे कोहिमा राजधानी जिसकी राज्य कौन सी, नागालैंड। नागालैंड वही जो सेवन सिस्टर में से एक राज्य नागालैंड के रूप में आती है। बात करें नागालैंड की तो नागालैंड है भारत का एक उत्तर पूर्वी राज्य। नागालैंड की राजधानी कोहिमा जो बनी थी 1 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को और यहाँ की सबसे बड़ी शहर दीमापुर है। नागालैंड की जनसंख्या कुल 2011 जनगणना के अनुसार 2011 जनगणना के अनुसार उन्नीस लाख अठहत्तर हजार पाँच सौ दो है। यहाँ की कुल घनत्व 119 पर व्यक्ति किलोमीटर स्क्वायर है। साथ ही क्षेत्रफल की बात करें तो सोलह हजार पाँच सौ उनासी किलोमीटर। नागालैंड में कुल शामिल जिलों की संख्या 12 और यहाँ की मुख्य राज्य भाषा अंग्रेजी है। नागालैंड का गठन 1 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को भारत का सोलहवें राज्य के रूप में किया गया था। वर्तमान समय में नागालैंड सरकार जो होती है वो नागालैंड सरकार कहलाती है और वहाँ का गवर्नर आर एन रवि।
आर एन रवि जो कि बिहार से बिलोंग करते हैं, ये नागालैंड का गवर्नर हैं। वहाँ का मुख्यमंत्री जिसे आप सीएम के नाम से जानते हैं वो है नेफ्यू रियो। नागालैंड की विधानमंडल जो होती है एक सदनीय है। वहीं विधानसभा सीटों की संख्या कुल 60 सीटें, जिसमें वो अपनी प्रशासनिक सेवा को संभालती है। वही बात करें भारतीय संसद में इसकी भागीदारी की, तो भारतीय संसद में राज्यसभा से एक सीट और लोकसभा से एक सीट शामिल है। वहीं इसके उच्च न्यायालय की बात करें तो इसका अपना कोई उच्च न्यायालय नहीं है। ये गुवाहाटी उच्च न्यायालय के कोहिमा खंडपीठ से अपनी न्यायिक प्रक्रिया को करती है। कोहिमा खंडपीठ और गुवाहाटी उच्च न्यायालय इसका मुख्य न्यायालय है। वही यहाँ की वाहन अक्षर मिलती है हमें एन एल, एन एल यानी नागालैंड। अब इसकी बाउंड्री की बात करें तो ये पश्चिम में असम राज्य से, उत्तर में अरुणाचल प्रदेश से, पूर्व में बर्मा से और दक्षिण में मणिपुर से शामिल है। एक बार आप लोग मैप को ज़रूर विजिट करेंगे, वहाँ से आपको ये सारे क्लियर हो जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। असम, अरुणाचल प्रदेश, ये बर्मा यानी कि म्यांमार और यहाँ पे मणिपुर। क्लियर है? चलिए एक बार आप लोग मैप को विजिट करेंगे और जितनी भी अगर आपको राज्य और जिला पढ़नी है तो आप लोग एक बार मैप को जरूर साथ रखेंगे, पास में जरूर रखेंगे। अब राजकीय चिन्ह की बात करें, यहाँ के राजकीय चिन्ह में राज्य पशु मिथुन, पक्षी बेलिथ ट्रैगोपन, पक्षी में बेलिथ ट्रैगोपन जिसे साइंटिफिक नेम में ट्रैगोपान बेलिथी के नाम से जाना जाता है। राज्य फूल में ट्री रोडोडेंड्रॉन जिसे वैज्ञानिक नाम रोडोडेंड्रॉन आर्बोरम एसएम के नाम से जानी जाती है। वही स्टेट ट्री की बात करें तो ये है एल्डर। एल्डर का वैज्ञानिक नाम अल्नस नेपलेंसिस, अल्नस लेपलेंसिस इसके वैज्ञानिक नाम है। अब इसकी कुछ विशेषताओं की बात करें, यहाँ पे कुल 16 प्रकार की जनजातियाँ निवास करती है, जिनमें कुछ प्रमुख जनजाति अंगामी, आओ, लोथा, फोम, खियमिन्यांग, दिमासा, चांग, पेंचुरी, रेंगमा, संगतम, सुमी, इंचुगेर, कुकी और जेलियांग, कुकी और जेलियांग ये सभी शामिल है।
इसे कुकी और कुका में कंफ्यूजन नहीं करना है। कुकी एक दूसरी जनजाति है जबकि कुका एक दूसरी जनजाति है। बात करें तो nagaland में सबसे ऊंची चोटी माउंट सरामती है। nagaland की सबसे ऊंची चोटी माउंट सरामती है, जिसकी ऊंचाई समुद्र तल से 3840 मीटर है। nagaland और बर्मा यानी कि वर्तमान का म्यांमार, म्यांमार से सारामाती चोटी ही जो है nagaland और म्यांमार के बीच एक प्राकृतिक अवरोध यानी बाउंड्री बनाने का कार्य करती है। राज्य ने 1950 के दशक में बहुत सारे यहाँ पे विद्रोह हुआ करती थी, खास करके अंतरजातीय संघर्ष। तब जाकर के सन 1832 ईस्वी में कैप्टन जेनकिंस और पेम्बर्टन के रूप में यहाँ पर एक यूरोपीय nagaland आए थे। यूरोपियन nagaland आए और वहाँ की कुछ विशेषताएं और विद्रोह ये सभी उस संस्कृति को जानने की प्रतीक्षा जताई। भारत की आज़ादी के दौरान nagaland असम के अंतर्गत 1955 में ये जो थी असम के अंतर्गत हुआ करती थी। तब 1955 तक भारत सरकार ने भारतीय सेना की एक टुकड़ी nagaland भेजी और सन उन्नीस सौ सत्तावन में भारत सरकार और नागा लोगों के बीच में एक विलय पत्र शामिल हुआ और बातचीत के बाद nagaland 1 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को भारत का सोलहवां राज्य बना। भारत का सोलहवां राज्य बनने से पहले ये असम के अंतर्गत एक जिले के रूप में शामिल था। वहीं 1955 में जब वहाँ विद्रोह हुई, विद्रोह को दबाने के लिए भारत सरकार ने अपनी सेना भेजी और 1955 में भेजी गई सेना उन्नीस सौ सत्तावन में तब विद्रोह को दबाया गया और नागा और भारत सरकार के बीच में एक संधि हुई, विलय पत्र पर बातचीत हुई, जिसके बाद nagaland भारत का एक सोलहवां राज्य के रूप में उभरा। 1980 में शक्तिशाली समर्थक अलगाववादी चरमपंथी समूह National Socialist Council of Nagaland की स्थापना की गई। ये एक चरमपंथी समूह बनी जिसे National Socialist Council of Nagaland कहा गया, जिसकी स्थापना 1980 में की गई। यहाँ के प्रमुख त्यौहार की बात करें, सबसे फेमस हॉर्नबिल फेस्टिवल, इसे आप अक्सर एग्जाम में देखते हैं। हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है उत्तर पूर्वी भारत के सबसे बड़े और महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है। उत्सव का नाम जो है यहाँ की प्रमुख पक्षी एक हॉर्नबिल पक्षी के नाम पे रखा गया है। हॉर्नबिल फेस्टिवल की शुरुआत 2000 ईस्वी में की गई थी nagaland के पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए। हॉर्नबिल इंटरनेशनल रॉक फेस्टिवल मन, वहाँ मनाई जाती है जो इंदिरा गांधी स्टेडियम में मनाई जाती है।
और भी जाने तो मुआसू फेस्टिवल, मुआसू फेस्टिवल जो है वहाँ की एओ जनजाति द्वारा मई के पहले सप्ताह के दौरान प्रतिवर्ष मनाया जाता है। साथ ही सेकरनेई फेस्टिवल जो अंगामी जनजाति द्वारा मनाई जाती है और यह दस दिनों तक चलता है। वही बांस दिवस समारोह, बांस दिवस समारोह अपने आप में एक इंटरनेशनल महत्व रखता है, अंतर्राष्ट्रीय महत्व रखता है, जो यह विश्व स्तर पर भी मनाया जाता है। आंगमोंग फेस्टिवल की बात करें तो इसे मनाती है संगटम जनजाति। संगटम जनजाति मनाती है जो कि एक फसल उत्सव के रूप में जाना जाता है। वही तोखोई मोंग फेस्टिवल की बात करें, इसे मनाने वाले लोग हैं लोथा नागो। लोथा नाग लोगों द्वारा इसे मनाया जाता है। और फेस्टिवल की बात करें उसमें शामिल है यम से फेस्टिवल जो कि एक फसल पूर्व मनाई जाती है। फसल उगने से पूर्व, फसल काटने से पूर्व इसे मनाई जाती है और इसे मनाता है पोचरी जनजाति। वही कुछ अन्य त्यौहार की बात करें जिनमें तुलुनी, मेटोमानो, मोनू, मियू, बुसु और नाजू यहाँ के कुछ प्रमुख और फेस्टिवल शामिल है। यहाँ की पर्यटन स्थल की बात करें जिसमें शामिल है प्रमुख दीमापुर। दीमापुर एक प्रमुख पर्यटन स्थल है। लोंगलेम, कोहिमा जो इसकी राजधानी हुई, मोकोकचुंग, दीमापुर, तुएनसोंग शहर, मोन, जुकू घाटी, तैफेमा गांव, खोनोमा ग्राम, सिलोई झील, पर्रे, फेक, तुएसंग वोखा, जुन्हेबोटो, किफिरे, ये सभी यहाँ की प्रमुख पर्यटन स्थल में जानी जाती है, जिसे आप एक बार जा कर के जरूर देखेंगे। वहीं यहाँ की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें जिसमें शामिल है रंगा पहाड़ wild life sanctuary, Fakim wild life sanctuary और Puli Wedge wild life sanctuary. Puli Wedge wild life sanctuary यहाँ की प्रमुख वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। वहीं यहाँ पर एलिफेंट रिजर्व की बात करें जिनमें शामिल है Intanki elephant reserve, Singphan elephant reserve. और नेशनल पार्क की बात करें जिसमें शामिल है इंटांकी नेशनल पार्क, माउंट किस्सा और लोंगवा। लोंगवा साथ ही सत्योगी रेंज, सत्यागी रेंज यहाँ की नेशनल पार्क के रूप में जानी जाती है। फ्रेंड्स, इस प्रकार हमने जाना है नागालैंड राज्य का। नागालैंड के बारे में जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट थे वे हमने जाना और इस प्रकार आज सेवन सिस्टर सीरीज की ये वीडियो आखिरी हुई। सेवन सिस्टर सीरीज हमने पूरी कर चुक लिए हैं, यानी सात राज्य यहाँ से जाने और कुछ प्रमुख राज्य हमने साउथ का भी जाना था। जो लोग नहीं देखे हैं वो उसे एक बार प्लेलिस्ट विजिट करेंगे और उसे ज़रूर देखेंगे।
चैनल पे जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट्स ज़रूर करेंगे। इसी के साथ जय हिंद, धन्यवाद।